नमस्कार मित्रों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे टिड्डी हमले के कारण पाकिस्तान और सोमालिया में जो आपातकाल लागू किया गया है उसी के विषय में। इस पूरे वीडियो में देखेंगे कि टिड्डी क्या होता है। बदहाल अर्थव्यवस्था और आर्थिक तंगी से जूझ रहे पाकिस्तान में इन दिनों टिड्डियों का कहर जारी है। पाकिस्तान के कृषि उत्पादन के मुख्य क्षेत्र पंजाब प्रांत में बड़े पैमाने पर फसलों को नष्ट करने वाली टिड्डी दल से निपटने के लिए राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई है। प्रधानमंत्री इमरान खान ने टिड्डी उन्मूलन के लिए संघीय स्तर पर निर्णय लेने के लिए राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मंत्री खुसरो बख्तियार की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय समिति का गठन किया है। टिड्डी दल अफ्रीकी देशों सूडान, इरिट्रिया, सऊदी अरब और ईरान के रास्ते पाकिस्तान में प्रवेश करते हैं तथा कुछ समय के बाद वापस लौट जाती है। लेकिन इस बार टिड्डियों की वापसी में देरी का कारण जलवायु परिवर्तन को माना जा रहा है। इस बार पाकिस्तान में कम तापमान के कारण टिड्डी दल अब भी पाकिस्तान में जमी हुई है। सोमालिया में टिड्डियों के हमले के कारण राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई है, क्योंकि इन कीटों ने दुनिया के निर्धन देशों में से एक सोमालिया के खाद्य सुरक्षा आपूर्ति को बड़ा नुकसान किया है। सोमालिया में इस साल भारी बारिश हुई है। इस तरह की स्थिति टिड्डियों के प्रजनन के लिए आदर्श है। पिछले साल टिड्डी दल ने इथोपिया में एक यात्री विमान को अपने रास्ते से हटा दिया था। ये टिड्डे विमान के इंजन में घुस गए थे, कुछ इसकी विंडशील्ड और आगे के हिस्से में घुस गए थे, लेकिन विमान को सही सलामत देश की राजधानी आदिस अबाबा में लैंड करा लिया गया था। टिड्डी दल के विषय में रोचक जानकारी। टिड्डी एशिया व अफ्रीका के मध्य स्थित लाल सागर के किनारे स्थित देशों में पनपता है। कुछ प्रजातियां भारत में भी पनपती हैं। टिड्डी एक प्रवासी कीड़ा है जिसके तीन जोड़ी पैर होते हैं। इसके पीछे के पैर ज़्यादा मजबूत होते हैं। टिड्डी की पांच आंखें होती हैं, इनमें दो बड़ी और तीन छोटी होती है। इसके कान सिर वाले हिस्से में न होकर पेट वाले हिस्से में होती है। टिड्डी की आयु लगभग चार से पाँच महीने ही होती है। टिड्डी उड़ने तथा लंबी छलांग लगाने में सक्षम होती है। टिड्डी ऐसे स्थानों की ओर गमन करती है जहां की जलवायु असंतुलित होती है, ज़्यादा गर्मी और ज़्यादा वर्षा वाले स्थानों। टिड्डी फसल चट करते समय अपना लार्वा छोड़ देती है। यह लार्वा सात से बारह दिनों में विकसित हो जाता है। टिड्डी का दल एक महीने में एक हज़ार किलोमीटर तक की यात्रा कर लेती है। हवा इन्हें उड़ने में मदद करती है।
मई से नवंबर तक टिड्डी के अंडे देने का अनुकूल मौसम होता है। एक टिड्डी एक बार में 80 से 100 तक अंडे देती है। टिड्डी पाकिस्तान के रास्ते पश्चिमी भारत के गुजरात व राजस्थान में प्रवेश करती है। टिड्डी झुंड में चलती है। कभी कभी इनका झुंड 20 किलोमीटर तक लंबा होता है, जिनमें इनकी आबादी कई करोड़ों में होती है। राजस्थान और गुजरात में टिड्डी धान, गेहूं, मक्का व ज्वार की फसल को नष्ट कर देते हैं। एक अनुमान के अनुसार एक छोटा झुंड एक दिन में लगभग पैंतीस हजार लोगों का खाना खा जाती है। इससे फसल में हुई तबाही का अनुमान लगाया जा सकता है। प्रारंभिक अवस्था में अगर इस पर नियंत्रण नहीं पाया गया तो बहुत ही कम समय में संपूर्ण फसल को चट कर जाती है। प्रतिवर्ष इनका झुंड भारत में राजस्थान व गुजरात राज्य में प्रवेश करती है। किसी वर्ष में भारी तबाही मचाती है, जिसे प्लेग चक्र कहा जाता है। टिड्डी पर नियंत्रण की जिम्मेवारी मुख्यतः केंद्र सरकार के पास है। प्लेग चक्र क्या होता है? प्लेग चक्र उस साल की अवधि को कहा जाता है जब बहुत बड़ी संख्या में टिड्डी दल का हमला होता है, जिससे बृहत पैमाने पर फसलों को नुकसान होता है, तब सरकार प्लेग चक्र घोषित करती है। टिड्डी दल पर नियंत्रण के उपाय: समय पर चेतावनी चेतावनी जारी कर, शोर मचाकर, बंदूक चलाकर, थाली पीटकर, खेतों में गाड़ी चलाकर, केरोसिन का छिड़काव करके, खेतों के किनारे गड्ढे खोदकर, मेलाथियन रसायन का छिड़काव करके, हवाई जहाज या ड्रोन से रसायन आदि का छिड़काव करके। तो ये था टिड्डी के विषय में जानकारी।